हमारे देश में अंदोलन कहीं भी हो, विरोध, प्रदर्शन, जाम कहीं भी लगे, इसका नुकसान हर बर्ग को होता है कारोवारी को भी होता है, कहीं समय का होता है, कहीं पैसे का हो जाता है हम ना किसान के खिलाफ हैं और ना ही जवान के लेकिन आपको बता दें कि क्रिशी कानून बापस करवाने के लिए जो किसान अंदोलन हुआ था उसमें कारोबार को इतना नुकसान हुआ था कि आपको अंदाजा भी नहीं होगा देश की एकॉनमी को 50,000 करोड रुपे से लेकर 70,000 करोड रुपे का नुकसान हुआ था तब टोल हाइबे ब्लॉक रहे थे एन एचे आई नैशनल हाइबे अथार्टी को 2731 करोड रुपे का घाटा जहिलना पड़ा था Association Chambers of Commerce, इनकी रिपोर्ट क्या कहती है? कहती है कि अंदोलन से पंजाब, हर्याना, हिमाचल परदेश और जम्मु कश्मीर जैसे राज्यों को हर दिन करीब 35,000 करोड रुपे का नुकसान जहिलना पड़ा था दिल्ली समेथ कई जगा CAA और NRC का विरोध हुआ था शाहिन बाग याद होगा आपको प्रोटेस्ट हुआ था, केंदर बन गया था शाहिन बाग, इससे कारोवारियों को 200 करोड रुपे से ज्यादा का नुकसान हुआ था जून 2022 में देश में अगनी भी रियोजना के खिलाफ नौजवान सड़क पर उतरे थे 260 करोड रुपे की रेलवे की संपती को नुकसान हुआ था उस्वन ग्लोबल पीस इंडेक्स की रिपोर्ट क्या कहती है, रिपोर्ट कहती है जीडीपी का 6% तो पिछले साल हुए प्रोटेस्ट में ही चला गया जबकि दुनिया में अलग अलग विरोध प्रदर्शन के चलते वैश्विक अर्थ विवस्था को 1457 लाख करोड का नुकसान उठाना पड़ा लगाई अंदर धरने और प्रदर्शन निश्चत रूप से एक डेमोक्रिसी में एक हधियार है उसका उपयोग निश्चत रूप से होना चाहिए कित्तु कोई न कोई ऐसी व्यवस्था जरूर हो जिससे कि व्यापार पर उसका विपरित परभाव नपड़े तो कि व्यापार यदि परभावित होता है तो सीधे तोर पर हमारे देश की अर्थ व्यवस्था परभावित होती है हमारा एक्सपोर्ट परभावित होता है हमारा मैनुफेक्ट्रिंग सेक्टर परभावित होता है हमारा सर्विस सेक्टर परभावित होता है अच्छा हमारे देश में धर्ना प्रदर्शन को लेकर नियम काईदेत होंगे आपको भी लगता होगा हैं वो क्या हैं? भारत के संभिधान का अनुछेद 19 नागरिकों को महत्वपूर्ण मौलिक अधिकार प्रदान करता है क्या कहता है ये? अनुछेद 19 अंडर बैकेट 1A उसके तहट है कि भाशन और अभिवेक्ति की सवतंतरता का अधिकार है अनुछेद 19 अंडर बैकेट B ये क्या कहता है कि हथ्यार के बिना शांती पूर्वक एकठा होने का अधिकार है आपको लेकिन सार्वजनिक संपत्ती को नुकसान और यातायात को बाधित करने की इजाज़त नहीं है सुप्रिम कोट भी कह चुका है कि विरोध के अधिकार का सम्मान और प्रोतसाहन होना चाहिए हलांकि शाहिनबाग प्रोटेस्ट की सुनवाई के दोरान कोट ने ये भी कहा था कि विरोध प्रदर्शन के नाम पर सार्वजनिक रास्तों और सार्वजनिक स्थानों पर कबजा नहीं किया जा सकता और सार्वजिनिक संपति को नुकसान पहुंचाने के लिए विरोध परदर्शन करने वालों के खिलाफ कारवाई होनी चाहिए उनको जिम्मेदार ठराया जा सकता है अगर बात राष्टियों सुरक्षा की हो देश की संप्रुवता और अखंडता की रक्षा की हो तो सरकार धरना परदर्शन रुकवा भी सकती है झाइस साहो क उ concept रहा है उस उतभी का परती हो 20 racus चाहिए और किसी कारी जोनका वॉन का फंडामेंटल वाइंड है उसका इंफ्रेंज नहीं होना चाहिए आपको एक बात याद दिलाता हूँ साल 2018 में महराश्टर के किसानों ने मुंबई में अपना मार्च रात के वक्त इसलिए निकाला था ताकि बच्चों को स्कूल जाने में दिक्कत ना आए सत्यग्रह और मार्च तो महत्मा गांधी भी किया करते थे पर वो अपनी बात कहने के लिए थे जनता को असुविदा पहुंचाने के लिए नहीं अगर लोगतंतर बचाना है तो प्रोटेस्ट करने वालों को और कानून लागू करने वालों को उसी जनता के बारे में सोचना होगा जिसकी जिन्दगी और दिन्चरिया की कीमत पर ये किया जा रहा है प्रोटेस्ट का एक प्रोटोकॉल होता है जिसकी तामील लाजमी होनी चाहिए खबरों की तह तक जाना और सच खोज के लाना ताकि आप रहे आगे इसी सोच के साथ हम निकलते हैं खबरों की जमीनी हक्किकत जानने मनिपुर से लगातार कई दिन तक खबरें पहुचाना हो या फिर हर्याना में भर्की हिंसा के हर पहलू को सब के सामने लाना हो हम बिना थके आप तक खबरें पहुचाते रहें पब्लिक इंट्रस्ट यानि आपके हिप की बात देखते रहें पब्लिक इंट्रस्ट सिर्फ एबीपी निउस पर एबीपी निउस आपको रखे आगे